ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की ग्रोथ यानी कि GDP Growth, एक कॉमन टर्मिनोलॉजी जब हम कहते हैं GDP बढ़ गई, GDP घट गई, तो पहले हमें बेसलाइन ये समझना जरूरी है कि क्या ग्रो हुआ या क्या डीग्रो हुआ, वो है GDP। GDP को समझने के लिए एक सेपरेट वीडियो जो आप देख सकते हैं कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट क्या होता है। वो जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, जब वो नेक्स्ट period में प्रीवियस period के कंपैरिजन में बढ़ता है तो हम बोलते हैं GDP ग्रो कर गया, और जब नेक्स्ट period में प्रीवियस period के कंपैरिजन में जब वो गिरता है तो हम बोलते हैं GDP फॉल कर गई। तो GDP Growth या जो फॉल है वो परसेंटेज में हो सकता है, मगर ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट वैल्यू होता है, वो परसेंटेज में नहीं हो सकता है। तो इसलिए आपको यूँ समझना जरूरी है कि लेट से किसी का वेट है, अगर वेट उसने वेट जब नेक्स्ट period में तोला, जब उसने वे किया, मेजर किया, तो जब उसका वेट बड़ा होगा तो वो कहता है मेरा वेट ग्रो कर गया, और जब उसका वेट कम हुआ होगा तो वो कहेगा मेरा वेट डी ग्रो हो गया, यानी कि वेट मेरा गिर गया। ऐसे ही GDP की जो एब्सोल्यूट वैल्यू है, जो फिगर है, जो मॉनेटरी टर्म्स में होती है, जब वो नेक्स्ट period में बढ़ जाती है तो हम बोलते हैं GDP ग्रो कर गई, और जब वो गिर जाती है हम बोलते हैं GDP फॉल कर गई। GDP जो ग्रो करती है वो कई बार ज्यादा तेजी से भी ग्रो कर सकती है और कभी थोड़ी कम तेजी से भी ग्रो कर सकती है। तो जब कम तेजी से ग्रो करती है तो हम कई बार ऐसा ही बोल देते हैं स्लोली ग्रोथ हो रही है, यानी कि स्लो डाउन है, यानी कि ग्रोथ है GDP में मगर स्लो डाउन है। मगर एंड क्रक्स क्या है आपको यह समझना है कि नॉर्मली लोग GDP और GDP Growth को दोनों को सेम मान के परसेंटेज टर्म्स में कोट करते हैं, मगर वो गलत है, क्योंकि GDP वैल्यू टर्म्स में होती है और GDP Growth वो परसेंटेज टर्म्स में होती है।